Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. और ये है Magnet Brains की आपकी पूरी ह्यूमैनिटीज की टीम जो कि जोरों शोरों से वीडियो बनाने में लगी है सो that आप एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class 12th का Geography, और हम लोग पढ़ेंगे पहले जो आपकी बुक है फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन Geography, उस बुक के chapter number 6 that is secondary activities को हम लोग समझेंगे। प्राइमरी एक्टिविटीज के बारे में आपने ऑलरेडी बात कर चुके हैं, अब बारी है secondary activities की, एंड secondary activities के बाद में हम लोग बात करेंगे टर्शरी एक्टिविटीज के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, चैप्टर के नाम से ही शुरुआत करेंगे secondary activities. अब secondary activities से जाने से पहले हमें पहले ये जानना होगा कि प्राइमरी एक्टिविटीज क्या है। अब आप बोलोगे कि सर हमें पता है, आप तो जल्दी जल्दी आगे पढ़ाइए, लेकिन हम लोग एक क्विक रिवीजन करते हैं। 2 मिनट में हम लोग पूरा पहले क्विक रिवीजन करते हैं, पूरा माहौल पूरा समा बनाते हैं, ठीक है, फिर आपको पढ़ने में मजा आएगा। प्राइमरी एक्टिविटीज क्या होती है? प्राइमरी एक्टिविटीज वो होती है जहाँ पे एनवायरनमेंट पे डिपेंडेंट ज़्यादा होती है, चाहे हम एग्रीकल्चर देखें या कुछ मिनरल्स या फॉरेस्ट वाली चीज़ें देखें, ये सारी जो चीज़ें हैं ये प्राइमरी एक्टिविटीज में आती है, क्योंकि यहाँ पे जो मेन जो डिपेंडेंट जो होता है वो नेचुरल एनवायरनमेंट पे होता है। अब प्राइमरी एक्टिविटीज से अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़े तो आती है secondary activities. अब secondary activities क्या होती है? secondary activities वो होती है जो कि नेचुरल रिसोर्सेज में कुछ वैल्यू ऐड करेगी। प्राइमरी एक्टिविटी में हम लोग सीधा नेचुरल रिसोर्सेज से एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंडेंट थे, एनवायरनमेंट से डायरेक्ट कनेक्टेड थे। अब उस जो एनवायरनमेंट से हम कनेक्टेड थे उसमें जब हम थोड़ी सी वैल्यू डाल देंगे तो वो हो जाएगा सेकेंडरी एक्टिविटी। एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल ये है कि ये खेत है कॉटन वाला, ठीक है, इसे हिंदी में कपास बोलते हैं। ये कपास का पूरा खेत है, यहाँ पूरे कॉटन्स लगे हुए हैं, ठीक है, वो कॉटन रोल्स आपको दिख रही होगी। अब यहाँ पे अगर कॉटन रोल लगाना, ये बात हो गई प्राइमरी एक्टिविटी। यहाँ पे हमने नेचुरल एनवायरनमेंट में जो एनवायरनमेंट है उसमें हमने कॉटन लगाई, ये प्राइमरी एक्टिविटी हो गई। लेकिन अब जब यहाँ से हम ये लोग कॉटन रोल्स जब हम यहाँ पे निकालेंगे तो ये हम किसी एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, किसी इंडस्ट्री में देंगे, वो इस कॉटन का कॉटन यार्न से वो क्या वो क्या करेंगे, वो इसका कपड़ा बनाएंगे और मार्केट में बेचेंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ है, ये जो नेचुरल चीज थी, इस नेचुरल चीज को लेके हम लोग मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में गए और उसका आखिरी में आके हमने कपड़ा बना दिया। सो ये हो गई सेकेंडरी एक्टिविटी। यहाँ पे हम एक वैल्यू पुट ऑन कर रहे हैं, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम वैल्यू पुट ऑन कर रहे हैं। ये जो नेचुरल रिसोर्सेज है इसमें हमने एक वैल्यू पुट ऑन की तो ये कपड़ा बन गया। जब हमने प्राइमरी एक्टिविटीज में थोड़ा सा वैल्यू पुट ऑन किया तो वो secondary activities बन गई। क्लियर है, समझ में आया है? ये वाली चीज आपको क्लियर हुई कि प्राइमरी एक्टिविटी क्या है और सेकेंडरी एक्टिविटी क्या है।
मोर और एवर ये वाला जो वीडियो होने वाला है इसमें हम लोग सिर्फ इंट्रोडक्टरी पार्ट को डिस्कस करेंगे, हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हम लोग ये बात करेंगे कि हम इस पूरे चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं। सो, ये आपके लिए एक स्टोरी बनाएगा, ये आपके लिए, आपके लिए एकदम पूरा समा बनाएगा, पूरा माहौल बनाएगा। ये वाला जो टॉपिक है, ये वाला जो वीडियो है, इस इंट्रोडक्शन में आपको जो भी बेसिक चीजें हैं वो बेसिक चीजें आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। क्लियर है? Secondary activities add value to the natural resources by transforming raw materials into valuable products. ये जो raw materials है इनको valuable products में convert किया। Cotton in the ball has limited use, but it is transformed into yarn, becomes more valuable and can be used for making clothes. वही वाली बात है कि ये जो कॉटन है इसका कम यूज है आज की तारीख में, लेकिन जब हम इसे यार्न में कन्वर्ट करेंगे, जब हम इसे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में लेके जाएंगे, जब इसका कपड़ा बनेगा तो इसका बहुत यूज होगा। और वही अगर ये मॉल्स में चले गया, अच्छी अच्छी ब्रांड्स ने ले लिया तो, तो फिर दो दो ढाई ढाई हजार रुपए का एक शर्ट आपको मिलेगा। क्लियर है? ये वाली चीज समझ में आई। सेम वैसे ही अगर हम लोग आयरन एंड स्टील की बात कर सकते हैं कि हम देखते हैं कि हम लोग अगर आयरन ओर ले रहे हैं तो वो कोई काम का नहीं है, ठीक है, लेकिन जब हम उस आयरन ओर को स्टील में कन्वर्ट कर देंगे तो वो काम का रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे जो स्टील जो होगा वो स्टील क्या होगा, वो secondary activities का पार्ट होगा। वैसे ही कोई <coughs> हम लोग कोई प्रोडक्ट लें, वो प्रोडक्ट चाहे कोई प्राइमरी प्रोडक्ट हो, लाइक कोई फॉरेस्ट से रिलेटेड, हमने कोई फॉरेस्ट का हमने कोई वुड वगैरह ली और उस वुड का हमने फिर फर्नीचर बना दिया, तो वो क्या हो गया, वो सेकेंडरी एक्टिविटी हो गया। वो पेड़ लगा था, वो नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट था, वो एनवायरनमेंट पे डिपेंडेंट था, वो प्राइमरी एक्टिविटी था, लेकिन हमने उस, उस पेड़ को काटा और उसका हमने क्या किया, उसका हमने एक बढ़िया फर्नीचर बना दिया। तो ये जो फर्नीचर है, ये फर्नीचर क्या हुआ, ये फर्नीचर हुआ सेकेंडरी एक्टिविटी। क्लियर? प्राइमरी और सेकेंडरी का आपको डिफरेंशिएशन यहां पे क्लियर हो गया है। Secondary activity therefore are concerned with manufacturing, processing and construction infrastructure industry. जो सेकेंडरी एक्टिविटी है वो मैन्युफैक्चरिंग में, प्रोसेसिंग में, इन सारी चीज में इंटरेस्टेड है। इन सारी चीजों को हम लोग सेकेंडरी एक्टिविटी में कैटेगराइज करते हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, ये जो बड़े-बड़े आप फैक्ट्रीज देखते हो, बड़े-बड़े जो आप प्लांट्स देखते हो, ठीक है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज वगैरह, ये जितनी भी आप चीजें देख रहे हैं ये secondary activities में। अब हल्का सा मैं आपको टर्शियरी एक्टिविटी का बता रहा हूं, ऑल्दो हम इसके नेक्स्ट चैप्टर में उसको बहुत अच्छे से करेंगे, लेकिन जो टर्शियरी एक्टिविटीज होती है वो सर्विसेज के बारे में होती है। बैंक जा रहे हो, स्कूल जा रहे हो, कोई आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, प्लम्बर आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो जब आपको कोई सर्विसेज प्रोवाइड करता है तो वो होता है टर्शियरी एक्टिविटी, वो उसको हम सर्विस सेक्टर भी कहते हैं। और ये बेसिकली इंडस्ट्रियल सेक्टर भी होता है सेकेंडरी एक्टिविटी। यहाँ पे इंडस्ट्रीज, manufacturing industries, इन सब के बारे में हम लोग बात करते हैं। एंड प्राइमरी जो टोटली नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट होता है वो प्राइमरी एक्टिविटीज होती है। क्लियर है? ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है।
नाउ मैन्युफैक्चरिंग क्या है, आपकी बुक में एक टॉपिक दिया है मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग क्या है उसको भी हम थोड़ा सा समझते हैं। <coughs> Manufacturing involves a full ray, a full array of production from handicraft to molding iron and steel and stamping out plastic toys to assembling delicate com-, computer component और space vehicles. So manufacturing है वो कोई एक एक्टिविटी नहीं है, वो बहुत सारी एक्टिविटी है, चाहे एक हैंडीक्राफ्ट हो, चाहे हमें कंप्यूटर के कोई पार्ट्स बनाना हो, चाहे हमें आयरन को स्टील में कन्वर्ट करना हो, कुछ प्लास्टिक टॉयज बनाना हो, तो मैन्युफैक्चरिंग एक बहुत वास्ट है। कुछ फार्मास्यूटिकल्स कंपनी हो, तो मैन्युफैक्चरिंग हम किसी एक चीज़ को डिफाइन नहीं कर सकते, मैन्युफैक्चरिंग बहुत सारी एक्टिविटी होती है। In each of these processes, the common characteristics of the application of power, mass production of identical products and specialized labor in factories, setting for the production of standardized commodities. ये वाला जो पॉइंट है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इस पॉइंट को थोड़ा सा डिफरेंटली लिखा गया है, डिफरेंटली इस पॉइंट को थोड़ा सा बताया गया है। जो मैन्युफैक्चरिंग होती है, जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स होती है, उसमें कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। एक तो वहां बिजली, एप्लीकेशन ऑफ पावर, वहां बिजली होती है, ठीक है। उन प्लांट्स में अगर आप हमें देखें तो यहाँ बिजली, बिजली का उप-, उपयोग यहाँ पे जारी है, चाहे हम कोल के माध्यम से करें, चाहे हम किसी और माध्यम से करें, बट पावर जरूरी है, ठीक है। हमें अगर कुछ भी उत्पादन करना है, हमें कुछ भी प्रोड्यूस करना है तो बिजली की खपत होगी। अब वो हम बिजली किसी भी सोर्सेज से लेके आए, ठीक। सो सबसे पहले एप्लीकेशन ऑफ पावर, फिर उसके बाद में मास प्रोडक्शन। कोई भी फैक्ट्री वगैरह होती है तो वो मास प्रोडक्शन करती है, ठीक है। Mass production in the sense, अगर कोई दवाई की कंपनी है तो वो बहुत सारी दवाई बनाएगी, कोई कि- <coughs> खिलौने की फैक्ट्री है तो बहुत सारे खिलौने बनाएगी, ठीक है। कोई किसी फलाने चीज की कंपनी है तो वो बहुत सारी चीजें बनाएगी। तो यहाँ पे एक तो बिजली होती है, साथ ही साथ मास प्रोडक्शन होता है, उस फैक्ट्री में बहुत सारी चीजें बनती है, बहुत सारा प्रोडक्शन होता है, ठीक है। Of identical products and specialised labour in factory. अब ये जो मास प्रोडक्ट है इसमें स्पेशलाइज्ड लेबर्स भी लगते हैं। हर इंसान एक काम नहीं कर सकता, मतलब कोई टॉय बनाने वाला है तो हम उसे कुछ दूसरे फार्मास्यूटिकल्स में नहीं भेज सकते, फार्मास्यूटिकल्स में कुछ दूसरे स्पेशलाइज्ड पर्सन्स लगेंगे, कुछ दूसरी फैक्ट्री में कुछ दूसरे स्पेशलाइज्ड पर्सन लगेंगे। तो बिजली, मास प्रोडक्शन और स्पेशलाइज्ड, अ, स्पेशलाइज्ड लेबर लगते हैं। अगर हमें एक स्टैंडर्डाइज कमोडिटी बनानी है, अगर हमें एक बहुत अच्छी कमोडिटी बनानी है तो स्पेशल लोग लगते हैं ताकि वो एक स्टैंडर्ड वाली एक कमोडिटी बने। सो, ये कुछ मैन्युफैक्चरिंग की कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि बिजली होना जरूरी है, मास प्रोडक्शन होना जरूरी है, कुछ, कुछ स्पेशलाइज्ड लेबर, क्योंकि हमें स्टैंडर्डाइज कमोडिटी बनाना है। तो क्लियर है? ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। Now manufacturing may be done with modern power and machinery और it may be still primitive. अब यहाँ पे ये जो वर्ड प्रिमिटिव है, प्रिमिटिव मतलब क्या है? प्रिमिटिव बेसिकली हम जो अर्ली सोसाइटीज जो बोलते हैं, जो डेवलप सोसाइटीज नहीं होती है, जो अर्ली एज की जो सोसाइटीज होती है उसे प्रिमिटिव बोलते हैं। जो थोड़ी सी कम डेवलप्ड कंट्रीज होती है, ठीक है, जो कम डेवलप्ड सोसाइटी होती है उन्हें हम प्रिमिटिव सोसाइटी कहते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ इसे ही मैन्युफैक्चरिंग बोलेंगे। ये आपने बड़े-बड़े प्लांट देख लिए तो जरूरी नहीं है कि हम इन्हें ही मैन्युफैक्चरिंग बोलेंगे। मैन्युफैक्चरिंग छोटे स्तर पे भी होता है, अलग-अलग उस पे होता है, ठीक है। हम देखते हैं कि जो डेवलप्ड इकोनॉमीज है, जो डेवलप्ड कंट्रीज है, लाइक यूएसए है, यूरोपियन नेशंस है, तो वहां पे क्या होता है, वहां हमें ऐसे प्लांट ज्यादा देखने को मिलते हैं। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज है <coughs> वहां हमें क्या देखने को मिल रहा है, वहां छोटे-छोटे उद्योग ज्यादा होते हैं। ऑल्दो लाइक अगर आप इंडिया में ऑब्जर्व करेंगे तो इंडिया में हमें दोनों चीजें देखने को मिल रही है। इंडिया में हमें बहुत ज्यादा डेवलप प्लांट्स भी मिल रहे हैं, तो बहुत ज्यादा स्टार्टअप्स और जो छोटे-छोटे उद्योग होते हैं वो भी देखने को मिल रहे हैं। और लेकिन जो बहुत ही ज्यादा अंडर डेवलप कंट्रीज हैं, लाइक अगर हम लोग अफ्रीकन नेशंस वगैरह में देखें तो वहां स्थिति खराब है। वहां क्या हो रहा है, वहां पे बस छोटे-छोटे जो प्लांट्स हैं वो अपना काम कर रहे हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग भी कंट्री टू कंट्री वेरी करती है। लाइक अमेरिका में कुछ और स्टैंडर्ड होगा, यूरोप में कुछ और होगा, इंडिया में कुछ और होगा, मिडिल ईस्ट में कुछ और होगा, अफ्रीकन नेशंस में कुछ और होगा, तो अलग-अलग जगह ये वेरी करती है। आई होप ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। ये एक छोटा सा आपको इंट्रोडक्टरी वीडियो था जिसमें मुझे आपको ये बताना था कि secondary activities क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग क्या है, उसके मेन जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या है, और मैन्युफैक्चरिंग डिफर करती है अलग-अलग कंट्रीज में, अलग उसके डेवलपमेंट के हिसाब से मैन्युफैक्चरिंग डिफर करती है। साथ ही साथ प्राइमरी और सेकेंडरी में क्या डिफरेंस है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो से हम लोग फुल फ्लेज लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, अलग-अलग industries, textile industries, iron, iron and steel industries, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से बात करेंगे। आपको बेसिक्स इसमें क्लियर हो गए हैं, आपका पूरा माहौल बन गया है आगे पढ़ने के लिए। सो, मुलाकात आपसे जो होगी वो नेक्स्ट वीडियो में होगी और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिटेल में अब इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करेंगे। तो हम जोरों शोरों से लग जाएंगे हमारी पढ़ाई करने में और एकदम डिटेल में इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में जाएंगे। Magnet Brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से एक्सेस कर सकते हैं, बट यूट्यूब पे अगर आपको वीडियो नहीं मिले तो आप Magnet Brains की वेबसाइट या जो Magnet Brains का ऐप है आप उसके माध्यम से अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। Magnet Brains पे क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ जितने भी वीडियोस हैं सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको कहीं भी कोई फी, कोई सब्सक्रिप्शन देने की आवश्यकता नहीं है। सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्रीली अवेलेबल मिलेंगी। तो आप लोग यहाँ से अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सकते हैं, फ्री बैठे कर सकते हैं, लेटे लेटे कर सकते हैं, जैसे करनी है वैसे कर सकते हैं। सो, ज़्यादा से ज़्यादा आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल में, कॉलेजेस में, ट्यूशन्स में भाई बहनों को बताइए।
साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।